हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.5 का Question number 8। तो Question number 8 क्या कहता है, the sum of two consecutive odd numbers is divisible by 4, verify the statement with the help of some examples. तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर हम कॉन्जिक्यूटिव टू ऑड नंबर्स का सम लें तो वो हमेशा 4 से डिविजिबल होगा। सॉल्यूशन देख लेते हैं। अब यहाँ पे ऑड नंबर्स क्या होते हैं, जो 2 से डिविजिबल ना हो, यानी कि 1 होगा, 3 होगा, 5 होगा, 7 होगा, उसके बाद में 9 होगा, 11 होगा। ये सारे जो हैं हमारे क्या होंगे, ऑड नंबर्स होंगे। और ये हमने कॉन्जिक्यूटिव लिख लिया, यानी लगातार लिख लिए। अब यहाँ पे हम कोई भी दो नंबर्स उठा लेते हैं रैंडमली। यहाँ पे इनको उठा सकते हैं, इसको उठा सकते हैं, या फिर कोई भी रैंडमली दो नंबर्स कंजुगेटिव उठाना है, यानी लगातार उठाना है, तो उनका सम जो है वो 4 से डिविजिबल होगा। तो पहला एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे 1 प्लस 3 क्या आता है हमारा 4, तो 4 तो हमारा 4 से डिविजिबल होता है, तो इसका मतलब यहाँ पे इनका सम जो है वो 4 से डिविजिबल होगा। दूसरा एग्जाम्पल हमने ले लिया इन दो नंबर्स को, 3 प्लस 5 और ये क्या आएगा हमारा 8। 8 हमारा 4 से डिविजिबल होता है, 4 टू ज़ा 8, तो ये भी हमारा 4 से डिविजिबल हो जाएगा। तीसरा एग्जाम्पल हमने ले लिया यहाँ पे 11 प्लस 13, यहाँ पे हमने नेक्स्ट लिख लिया 13 और इन दोनों नंबर्स को ले लिया, थोड़ा बड़ा नंबर्स ले लिया। अगर हम इनको ऐड करें तो हमें क्या मिल जाएगा 24, और 24 जो है वो 4 से डिविजिबल होता है, तो ये भी हमारा एक एग्जाम्पल हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।